इस धर्ती पर हर जानवर और पक्षी को पता है कि पानी कहा से पीना है, कितना पीना है और कब पीना है फिर एक हम ही क्यों हैं चो आज इतने confused है इस पानी के सवाल को लेकर कभी कोई कहता है चार नही aide glass पियो, शाम को नहीं सुभी पियो ये filter नहीं वो filter योज करो कोई कहता है गरम पीओ, कोई कहता है रूम टेंपरिचर पे पीओ, आखिर करे तो करे क्या? लेकिन अब आपकी सारी कन्फ्यूजन दूर होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के एंड तक आप जान जाएंगे पानी के बारे में सब कुछ पहले जानेंगे ऐसी पांच गलतिया, जो अब शायद पानी पीते समय कर रहे हैं और साथ ही सीखेंगे पानी को नाच्रली फिल्टर करने का सबसे पावोफुल तरीका, प्रकृती का तरीका तो करे शुरूँ हमारा पहला सवाल है, पानी कैसे पिए? आप ही बताईए, इन में से कौन सा तरीका सबसे अच्छा है? यह है रिंखू, घर आते ही या सुबह उठते ही गड़़ड करके पूरी बॉटल ही खतम कर जाता है यह है टिंखू, सिप बैसिप अपना ग्लास खतम करता है यह है बबली, एक सिप लेके उसे मुमी थोड़ देर स्क्विश करती है, फिर ही अंदर लेती है और यह है मिस्टर मॉन्टी, जो पानी भी पिएंगे तो लेट कर ही पिएंगे कौन सा है सही? आपके पास है पांच सेकिंड सबसे अच्छा तरीका है मिस बबली का आईए समझते हैं क्यों? अप्शिन 3 वो है जो हमारे मास्टर्स ने हमें सिखाया है Don't drink your water, eat your water यानी हर सिप को मुमें लेकर 2-3 सेकिंड के लिए स्क्विश करें कुछ इस तरह और फिर ही गल्प करें इससे क्या होता है? ऐसा करने से आपकी मुमें सलायवा पैदा होता है और वो पानी के साथ मिक्स हो जाता है जैसे सलायवा खाने को डाजस्ट करने के लिए जरूरी है वैसे ही सलायवा लिक्विट्स को डाजस्ट करने के लिए भी बहुत जरूरी है Ayurved और Naturopathy जो क्या होना चाहिए? ये भी आप भी बताएए इनमें से कौनसा सही है Rinku? जो फ्रिज से ठंडा-ठंडा पाणी पीता है Tinku? जो हर बार गरम पानी ही पीता है Bubly? जो बरफ़ दालकर ही पानी पीती है यरburg when tea जो रूम टेंपरिच्छवे पानी पीता है सोचिए सोचिए सही जवाब है option 4 room temperature पानी पानी ज़रूरी है कि room temperature पे ही ले क्योंकि ज्यादा ठंडा या ज्यादा गरम पानी दोनों ही body के लिए mini shocks की तरह होते है body को दुगनी मेहनद करने पड़ती है उस पानी को पहले room temperature पे लाने पर और फिर ही पूरे शरीर में भेजने पर अब अगर गर्मिया ज्यादा है और आपको ठंडा पानी पीने का अमन करता है तो सबसे best तरीका है earthen pots पानी को मिटी के मटके में स्टोर करे वो पानी को उतना ही ठंडा करेगा जितने आपकी body के लिए सही है और जब सर्दिया हूँ तो पानी को थोड़ा ल्यूक्वार्म करके ले सकते हैं बस कभी बहुत ठंडा या बहुत करम पानी ना ले तीसरा सवाल खाने के साथ पानी कितना ले? पहला है रिंखू ये खाने के साथ साथ हर तीसरी बाइट पे पानी पीता है दूसरा है टिंखू जो खाने से एकदम पहले एक ग्लास पानी पी लेता है फिर है बबली जो पानी को खाने के साथ कभी लेती ही नहीं और लास्ट है मॉन्टी ये खाने के बाद एक ग्लास पानी पीते हैं ताकि खाना गले से नीचे उतर जाए आपको क्या लगता है? कॉनन में से ठीक कर रहा है? सही जवाब है option 3 ये गलती बहुत जरूरी है समझनी खाना खाते समय आपके पेट में एक अगणी होती है जिसे आयूर्वेर कहता है जठर अगनी अनि digestive fire ये वो अगनी है जो आपके खाने को digest करती है जब आप खाने के साथ या खाने के तुरंत पहले या तुरंत बार पानी पी लेते है तो ये जठर रगनी भुच जाती है और आपको खाना पच्चता नहीं फिर वो अंदर पड़ा-पड़ा सरने लगता है और gas, acidity और bloating जैसी problems पैदा करता है तो याद रखें, खाना खाने से एक घंटा पहले और एक घंटा बाद ही पानी ले और अगर खाने के बीच में पानी लेना ही है तो एक याद दो सिप, एक दम छोटी, मुँ में स्कुश करके अंदर ले पूरा glass मत पी जाए और इससे भी भेटर टेकनीक आपको आने वाले 5th point में मिलने वाली है लेकिन उससे पहले अगला सवार पानी किस में पीए आपको क्या लगता है रिंकू की तरह इन कूल सी प्लास्टिक सिपर बॉटल्स में टिंकू की तरह मिट्टी की इन बॉटल्स में बबली की तरह दुकान से लाए हुई मिनरल बॉटर बॉटल से या मॉन्टी की तरह ग्लास की बॉटल में Guess करिए सही जवाब है एक नहीं दो मिटी बॉटल्स और ग्लास बॉटल्स तोनों ही सही है लेकिन कोई भी तरह की प्लास्टिक बॉटल्स एकदम बेकार जो बाजार में प्लास्टिक बॉटल में पानी मिलता है ये डेड वॉटर होता है इसमें कोई जान नहीं होती सोचे कितने हफ्तों पहले फैक्टरी से पैक होकर बाहर निकलता है कितने दिनों तक गो डाउन्स, वेर हाउसे और दोकानों में पड़ा रहता है और कितने महीनों बाद आपके हाथ में पहुचता है ये पानी जो हम प्लास्टिक की बॉटल में खरीद खरीद कर पीते हैं ये फ्रेश वॉटर नहीं होता और एक बात प्लास्टिक में पाई माइक्रो फाइबर्स हमारे पानी में लीच जाते हैं तो जब हम इन बॉटल से पानी पीते हैं समझ लीजिए कि हम पानी के साथ साथ धेर सारे माइक्रो प्लास्टिक्स पर अंदर ले रहे हैं तो आज से ही प्लास्टिक में पानी पीना छोड़ दीजिए और उसकी जगा लाएं इन में से कोई भी मटीरियल की बॉटल कॉपर, स्टील या ग्लास अगले पॉइंट पर बढ़ने से पहले हम आपसे पानी को फिल्टर करने का पानी को डेग वॉटर से लिविंग वॉटर बनाने का एक बहुत अच्छा तरीका बताना चाहते हैं इंट्रोड्यूसेंग सन चार्जड वॉटर बेसिकली ये एक ऐसा मेथ़ड है जिसमें अब पानी को 5-8 घंटे सन में रखते है इस समय वो पानी सन की एनरजी और सन की हीलिंग प्रॉपर्टीज को अब्जॉब कर लेता है तो पानी सन चार्ज करने के लिए इस तरह का मिट्टी का पॉट ले ले बेस्ट है अगर आपको ऐसे तरीके का पॉट मिल जाए जो जादा डीपना हो और जिसका मूँ वाइड हो रोट साइट पर जो मिट्टी की बरतनों की दुकाने होती है वहाँ से ये आपको मिल जाएगा बाई चांस ना मिले तो अब ग्लास की बोटल्स में भी पानी को संचार्ज कर सकते है उसमें अपने फिल्टर का पीने वाला पानी भर ले किसी पतले कॉटन के कपड़े से धबते और बांधते ताकि पानी में कोई खीड़े या पत्या ना गे रे फिर उसे धूप में 5-8 घंटों के लिए छोड़ दे मानो सुबह 9 बजे रखा तो शाम 4-5 बजे उसको उठा सकते हैं फिर उसको बोटल्स या फिर किसी भी मत्के में भर कर दिन भर में वो पानी पीते जाएगे Sun-charged water is like medicine for the body क्योंकि इस पानी में sunlight stored होती है आप चाहे तो पानी में 9-10 तुल्सी की पतियां भी डाल सकते हैं तुल्सी की पति पानी में से impurities को खीच कर उसको naturally purify करती है ध्यान रहे इन पतियों को खाये ना अब पढ़ते हैं अपने आखरी और सबसे ज़रूरी पॉइंट पर रोज पानी कितना पिये आपको क्या लगता है 3 लीटर, 8 ग्लास, 4 ग्लास या 2 ग्लास सोचिए सोचिए जवाब है इनमें से कोई भी नहीं क्यूँ? क्योद हम कोई बाहर वाला नहीं बता सकता कि हमें कितने ग्लास पानी पीना चाहिए आपको रोज कितना पानी पीना चाहिए या आपके lifestyle पे depend करता है आप रोज क्या खाते है? रोज कितना sweat करते है पूरा दन एसी में बैठते है या बाहर काम करते हैं सबकी वाटर की नीड अलग-अलग होती है एक सिंपल टेस्ट है यह जानने के लिए कि आप इनफ पानी पी रहे हैं कि नहीं simply अपना यूरीन का color observe करो अगर यूरीन डार्क यलो आता है तो मतलब आपकी बॉडी severely dehydrated है और अगर यूरीन एकदम light yellow, almost white आता है तो मतलब आपकी बॉडी को enough पानी मिल रहा है On average अपने lifestyle के अनुसार आपको 1-3 लीटर के बीच पानी पूरा दिन sip करते रहना चाहिए अंगों को ढंग से काम करने की शक्ती देता है खून को सर्क्यूलेट करता है चलिए, एक और बहुत जरूरी बात सीखते हैं हम सोचते हैं, पानी सिर्फ ऐसा दिखता है लेकिन मा प्रकृती ने हमें पानी सिर्फ ऐसे नहीं दिया मगर ऐसे, ऐसे और ऐसे भी दिया है जब आप अपनी डाइट को water rich बनाएंगे, alkaline बनाएंगे तो आप देखेंगे कि आप पहले से कम पानी के गिलास पीके भी पहले से ज़्यादा urinate कर रहे हैं और juices, fruits और vegetables में सबसे purest form of water stored होता है जो सीधामा प्रकृती के filtration system से गुजर के आता है और nutrition से भरा हुआ होता है तो इस वीडियो में आपने इतना कुछ सीख लिया अगर आपको कुछ भी नहीं समझाया तो बस इन 5 points को याद रखें नमबर 1, पानी को drink नहीं eat करें नमबर 2, फ्रिज या ice के साथ नहीं पानी को room temperature पे ले नमबर 3, प्लास्टिक में पानी ना पिये नमबर 4, खाने के दौरान तुरंत बाद या तुरंत पहले पानी ना पिये और नमबर 5, पानी की quantity से ज़ादा पानी की quality पे ध्यान दे अगर आप साथ विक लाइफ के बारे में और जानना चाहते हैं तो हमारी health transformation workshop जरूर अटेंड करें ये workshop हर weekend host होती है और आप इसे घर बैठे-बैठे ही अटेंड कर सकते हैं workshop के लिए register करने के लिए यहाँ click करें हमें नीचे comments में बताएं कि आप अगली वीडियो किस topic पे देखना चाहते हैं और इस वीडियो को अपनी family के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो भी आपके साथी habit अपना पाएं अभी के लिए इतना ही हम आपसे जल्द वापस मिलेंगे